पहले नागरिक्ता संशोधन कानून और उसके बाद अब कोरोना इन दोनों मुद्दों को जिस तरह से यूपी के सीम योगी अधितिनाथ हैंडल कर रहे हैं वो कादले तारीफ है और उनके कामों के लिए उनकी हर तरफ तारीफ हो रही है यहां तक कि ऐसे संकत के समय में जो प्रवासी फसी है वो भी सीम योगी अधितिनाथ को बेस्ट सीम बता रहे हैं लेकिन कोई तो ऐसा है जो सीम योगी के कामों से चिड़ता है उन्हें चोट पहुचाना चाहता है उन्हें जान से मार देना चाहता है तभी तो उन्हें बंग से उड़ाने की धमकी दी गई है जी हां उत्तरप्रदेश के मुखेमंत्री योगिया अधितिनाथ को बंग से उड़ाने की धमकी दी गई है 112 की सोशल मीडिय डेस्ट के वाट्साप पर सीम योगी की खिलाब धमकी भरा मेसेज भीजा गया है मेसेज में सीम योगी को एक विशेश समुदाय के लिए खत्रा बताया गया है इस धमकी भरे मेसेज के बाद इंस्पेक्टर धीरज कुमार ने गोमती नगर पुलिस टेशन में धारा 5051B, 506 और 507 के तहत मुकदमा दर्ज कराया है धीरज कुमार के मताबिक, UP 112 के सोशल मीडिय डेस्ट के वाटसाप नंबर 757-0000100 पर मोबाइल नंबर 8828-453-350 से गुरुबार राथ करीब 12 बच कर 32 मिनट पर धमकी भरा मेसेज आया मेसेज में लिखा था, मैं योगी अधितिनात को बंग से हमला कर जान से मार दूँगा, फिर उसने योगी को कुछ लोगों की जान का दुश्मन बताया ट्रू कॉलर के माध्यम से जब धमकी भरा मेसेज भेजने वाले का पता लगाने की कोशिश की गई तो लिखा आ रहा है हाई गाई, जिस्ट अब्यूजेंग तिलाल पुलिस गंभीरता से मामले की जाच परताल में जुट गई है आरोपी के बारे में जानकारी हसल करने की यूपी पुलिस पूरी कोशिश कर रही है लकनों के पुलिस कमिशनर सुजीत पांडे के मताबे के फायार दर्जकर मामले की परताल की जा रही है सवाल ये कि आखिर वो कौन है जो CM योगी को बंग से उड़ा देना चाहता है और ये शक्स कौन से विशेश समुदाई की बात कर रहा है जिसके लिए CM योगी खत्रा है